चड़ी कला फास्ट नियूज परविन कुमार सौपती के निधन से एक बर फिर बॉलिवूड शोप की लहर दोड़ी है 6 दिसंबर 1947 को पंजाब में जन्मे परविन ग्लैमर की दुनिया में कदम रखने से पहले एक बहतरीन एथलीट हुआ करते थे परविन गोला फेंग और चका फेंग यानि हैमर और डिस्क थ्रोव में नमबर वन खिलाड़ी रह चुके हैं खेल की बदोलत ही परविन कुमार को सिमा सुरक्षा बल में डिप्टी कमाड़न की नोकरी मिल गई थी साल 1967 में परविन कुमार को खेल के सर्वोच पुरुसकार अर्जुन अवार्ड से नवाज आ गया था इसके इलावा परविन कुमार सुपती ने अमिताब बच्चन की फिल्म शैंशा जैसी कई फिल्मों में काम किया है परधान मंदी निरेंदर मोदी पंजाब विधान सबस चुनावों के लिए अपनी पहली वर्चुर रैली को आज पंगलवार को संबोधित करने वाले हैं अपनी रैली में पिया मोदी लुध्याना और फटेगर साहिब संसदी शेत्रों में पढ़ने वाले 18 विधान सबस सीटों के लिए लोगों को संबोधित करेंगे भारती जंदर पार्टी ने एक बियान में कहा है कि इसके लिए 18 विधान सबस शेत्रों में एलेटी स्क्रीन लगाई गई है करीब पचास अर लोगों के मोदी का भाषन देखने की उमीद है ब्यान में कहा गया है कि आने वाले दिनों में पार्टी ने परधान मंतरी की कई रैली आयोजीत करने का कारक्रम बनाय है दो दिन बाद गुरुवार को उत्रप्रदेश विधान सबस चुनाव 2022 के पहले चरण के लिए वो डाले जाएंगे और इससे पहले यूपी में सत्ता रूट भाजपा की और से आज मंगलवार को लोग कल्यान संकल पत्र नाम से चुनावी खोशना पत्र जारी किया गया है बीजेपी के लोग कल्यान संकल पत्र में युवाओं के लिए रोजगार स्रिजन से लेकर राश्टवाद उत्रप्रदेश के विकास की रूप रेखा के साथ ही छोटे किसानों को मिलने वाली सम्मान राशी को दोगना करने जैसी कई बड़ी योजनाए है उत्रप्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 के पहले चरण की वोटिंग गुरुवर 10 फरवरी को होने वाली है इसको लेकर प्रदेश में चुनावी और राचनितिक सरगर्मिया चरम पर है साथी नेताओं के बीच जुबानी हमले का सिलसला भी नई उचाई पर पहुंच चुका है उत्याप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी तिनाद और दिली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरीवाल के बीच जुबानी जगड़े की शुरुआ सुन केजरीवाल और सुन योगी से हुई जो मानवता द्रोही और कुरूर शासक जैसे शब्दों तक पहुंच गया देश के दो मुख्यमंत्रियों के बीच ट्वीटर पर तलक अंदाज में आरोप प्रत्यारोप का आदान परदान हुआ मुख्यमंत्रियोगी ने अर्विन केजरीवाल पर हमला बोलते हुए उनकी तुलना मानवता द्रोही से कर दी और दूसरी तरills स्याम केजरीवाल ने योगी तिनाद की तुलना निर्दई और कूरूर शासक से इब डाली बतादे की विधानसबा चुनाव के करीब आते ही प्रतिद्वन्दी नेताओं के बीच एक दूसरे पर आरोप लगाने का सिलसला काफी बढ़ गया है और इसी करम में सीम योगी और अर्विंद के जिवाल का यह मामला सामने आए है उत्तरपतेश में विधानसबा चुनाव के पहले चर्ण के लिए परचार भेहना शाम पांच बजे थम जाएगा और इस चर्ण में पश्चमी यूपी के ग्यारां जिलों गोतंबुद नगर, गाजियाबाद, मेरेट, हापूर, बागपद, बुलन शहर, मुजफ़न नगर, शामली, अलिगर, मतुरा और आगरा की 58 सीटों पर 10 फरवी को वोट डाले जाएंगे, पहले चर्में 2.27 कोड़ वोटर अपने मद्दान का प्रयोग करेंगे, चुनाव पर चार के आखिरी दिन, मुक्यमादी योगी तिनया साज, अमरोहा आएंगे, यहां वहें 2 बच को 30 मिल्ट पर चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे, के जनसभा मरोहा की नोगावास तादाद विधानसभा शेत्र के पपसरा के एस बैंकट हाल में होगी, त्रिप्रा में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले जोड़ तोड़ की राचरीती शुरू हो ग आज सुबह ही दोनों ने कॉंग्रेस के पूरव्यक्ष राहूल गांदी से मुलाकात की और कॉंग्रेस का हाथ थामने के बाद सुधी प्रववर्मा ने कहा कि कई और विधायक पार्टी छोड़ने के लिए तैयार हैं, लेकिन शायद वितकनीकी कारणों से कुछ महीने और को इंतजार करना चाहते हैं, उन्होंने कहा कि पार्टी से सभी का मोह भंग हो गया है, श्रोमने काली दल के साथ गडचोड के बाद बहुचन समाज पार्टी सुप्रीमों कुमारी मायावती पहली बार आज पंजाब आ रही है, मायावती के पंजाब धोरे आने पर सभा मदान के बाद 2019 की लोग सभा मदान में द्वाबा श्रेत्र बहुचन समाज पार्टी की बड़त का गड़ माना जता है, और यहां बसपा को 3.49 प्रिशद वोट मिले थे, बसपा के पंजाब परदान जो सफीर सिंग गड़ी की माने तो नवा शेर द्वाबा श्रेत्र का केंद्र हिसा है, बेशक कुमारी मायवती की रैली पूरे राच्यों में श्रोमने काली दल बसपा को मजबूती देगी, प्रन्तु सबसे ज्यादा बल, द्वाबा में किसमत आजमार है, बहुचन समाज पार्टी के उमीद्वार को मिलेगा, आज दोपहर दो बजे, नव बहुचन समाज पार्टी के राष्ट्रे चरनल सचेव, बहुचन समाज पार्टी के पंजाब परदान, जस्बीर सिंग, गड़ी साइथ कई बड़े नेता मजूद रहेंगे, देश में करोना पर लगाम लगती दिखाई दे रही है, स्वास्ते मंत्राले के और से जारी आं पिजदी कम है, भारत में करोना के कुल मामले 4,23,49,611, सक्रिये मामले 9,99,891, कुल रिकावरी 4,8,4,658, जबकि कुल मोतों का आकड़ा 5,4,62 हो गया है पिछले दो दिनों से उतर पश्चिम मद्य और पूरवी भारत के तापमान में 2-3 डिगरी की कमी आई है, हाला कि दिन में धूप खिली हुई रहती है, लेकिन अब तक लोगों को ठंड से रहात नहीं मिल रही है मोसम विभाग की माने तो 8,5 की राज से पश्चिमी विक्षोप का परभाव असर दिखने लगेगा जिसके कारण 10 परवी तक ही पश्चिमी हिमाले श्वेत्र और 8 परवी से 10 परवी की सुबह तक उतर पश्चिम के मेदानी इलाकों में बारिश होगी उदर परवोतर भारत में 9 परवी से 10 परवी तक बारिश की संभावना चुताई जा रही है भारते मोसम विभाग के मताबिक अगले दो दिनों तक ठंड से भी रहत मिलने की कोई उमीद नहीं है मोसम विभाग ने चितावनी दी है कि अगले 24 घंटे के दोरान जम्मो कश्मीर, लद्दा, गिलगेट, बालिस्टान और मुझफराबाद में छिटपूट हलकी वर्षा और बरबारी की संभावना है जबकि अगले दो दिनों तक हिमाचल और उत्राखन के कई लाकों में बारिश और बरबारी की आशंका है वहीं 9 फरवी को पंजाब, हर्याना, चंडीगार, दिली, पस्चिम उत्रपरदेश में गरज और बिजली गिरने के साथ व्यापक वर्षा और पूर्वी उत्रपरदेश और उत्री राजस्तान में वर्षा होने की संभावना है फिलाल फास्ट न्यूज में इतना ही, तब तक के लिए देखते रहे हैं चड़दी कलाड म्डेवी और मुझे दीजे अजासत थन्यवाद